नमस्कार, आप देख रहे हैं GreaterJammu और मैं हूं आपके साथ नीतू सिंह। इस समय की जो बड़ी अपडेट है वो अपडेट Jammu संभाग के जिला Poonch से आ रही है, जहां पर आज सुबह तड़के जो है कुछ संदिग्ध जो है व्यक्ति वहां पर पाए गए हैं, जिसको लेकर SOG और सुरक्षा बलों द्वारा वहां पर एक अभियान चलाया गया, तलाशी अभियान। और तलाशी अभियान में जो है तीन व्यक्ति जो है पकड़े गए हैं और उनसे जो है नकदी भी बरामद की गई है। वहीं आपको बता दें कि इस समय की जो सूत्रों के अनुसार जो हमें खबर मिल रही है वो ये मिली है कि Jammu संभाग के Poonch जिला के सोरनकोट में एक तलाशी अभियान के दौरान जो है तीन लोगों को जो है दबोच लिया गया है और उनके पास से ढाई लाख रुपए की नकदी, दो पिस्टल और चार मैगजीन जो है बरामद हुई है। और अभी जो है जो तीन आरोपी हैं उनसे फिलहाल अभी पूछताछ जारी है। अभी फिलहाल उसको लेकर कोई बड़ी अपडेट नहीं आई है, लेकिन जिस तरह से कल रात देर रात जो है वहां पर कुछ व्यक्तियों को देखा गया जिनके ऊपर जो है शक शुबा उन्हें हुआ और उसके बाद से जो है SOG और सुरक्षा बलों द्वारा जो है वहां के सोरनकोट के एरिया में तलाशी अभियान चलाया गया और तलाशी अभियान के बाद जो है तीन लोग जो हैं इसमें दोषी पाए गए हैं और तीन लोगों को इस समय दबोच लिया गया है और तीन लोगों के साथ साथ उन, उनके पास से ढाई लाख की नकदी, दो पिस्टल और जो और ढाई लाख की नकदी और दो पिस्टल और चार जो है मैगजीन बरामद हुए हैं। फिलहाल जो है अभी भी वहां पर search operation जारी रखा गया है, क्योंकि आशंका है कि शायद उनके साथ जुड़े हुए और भी लोग वहां पर जो है मौजूद होंगे। पूछताछ अभी जारी है, लेकिन किसी तरह का भी कोई इस तरह से सूत्रों के हवाले से कोई खबर नहीं आई है कि पूछताछ के बाद कुछ जो है कुछ बात निकली है या नहीं निकली है। लेकिन फिलहाल अब तक की जो बड़ी अपडेट जो हमने आपके साथ साझा की, जो Poonch जिला के सोरनकोट से आ रही थी और जहां पर जो तीन व्यक्तियों को धर दबोच लिया गया है और उनके यहाँ उनसे जो है ढाई लाख की नकदी, दो पिस्टल और चार मैगजीन्स जो है बरामद हुई है। इसी तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए GreaterJammu के साथ। कैमरामैन अजय जाडू के साथ मैं नीतू सिंह, GreaterJammu के लिए धन्यवाद।